Hello everyone, welcome back to Score High Classes. तो हमने पिछली वीडियो में एक्सरसाइज 13.2 का question number first and second देख लिया था। तो आज हम क्वेश्चन नंबर थ्री को करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, a metal pipe is 77 centimetre long. The inner diameter of a cross section is 4 centimeter and outer diameter being 4.4 centimeter. Find its inner curved surface area, outer curved surface area and total surface area. तो हमारे पास एक मेटल का पाइप है जो 77 सेंटीमीटर क्या है, लॉन्ग है। उसका इनर डायमीटर दे रखा है 4 सेंटीमीटर और आउटर डायमीटर भी दे रखा है 4.4 सेंटीमीटर। तो हम देखते हैं ये जो हमारा जो होता है ये वाला पार्ट आप देख सकते हैं, ये हमारा क्या है, इनर डायमीटर, इनर डायमीटर। तो इनर डायमीटर हमारा क्या दे रखा है, 4 सेंटीमीटर। और ये वाला जो पार्ट है वो क्या है हमारा, आउटर डायमीटर, आउटर डायमीटर कितना दे रखा है ये, इसको कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। इसका क्या दे रखा है, 4.4 सेंटीमीटर। मेटल पाइप जो होता है वो हमारा कैसा होता है, हॉलो सिलेंडर होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, गिवन वाला पार्ट लिख लेते हैं। इसमें क्या सब गिवन है, गिवन एच हमें हमारे पास गिवन है 77 सेंटीमीटर और डायमीटर क्या है हमें गिवन है, कितना है, 4.4 सेंटीमीटर। तो हमारा आउटर रेडियस क्या हो जाएगा, आउटर रेडियस इसको हम कैपिटल आर से लिखते हैं, ये हमारा हो जाएगा 4.4 अपॉन टू, तो यहाँ से मिल जाएगा आपको 2.2 सेंटीमीटर। एंड इनर डायमीटर क्या है हमें हमारे पास 4 सेंटीमीटर। तो इनर रेडियस क्या हो जाएगा, इनर रेडियस को हम स्मॉल are से डिनोट कर रहे हैं, फोर बाई टू क्या आ जाएगा, 2 सेंटीमीटर। तो हमारा पहला क्या हमें फाइंड आउट करने बोला है, इनर कर्व सरफेस एरिया। तो इनर कर्व सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, inner curve surface area, area क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच। यहाँ हम क्या करेंगे, स्मॉल are लेंगे, तो यहाँ से हम वैल्यू को पुट आउट करते हैं, कितना आ जाएगा, आर की वैल्यू हमारे पास है 2 सेंटीमीटर और एच का वैल्यू है 77। ये कट हो जाएगा, यहाँ से मिलेगा two into twenty two into two into eleven. यहाँ से आप सबको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 968 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या है, फर्स्ट का आंसर निकल गया। हमारा सेकेंड पार्ट क्या है, आउटर कर्व सरफेस एरिया। तो क्या हो जाएगा, 2 पाई, और यहाँ पे हम क्या लेंगे, आउटर का रेडियस हमने कैपिटल आर ले रखा है, तो कैपिटल आर और एच। यहाँ से वैल्यू को पुट करेंगे, पाई का वैल्यू 22/7, आर का वैल्यू कितना है 2.2, एच का वैल्यू है 77। ये 7 से ये कैंसिल आउट होगा, यहाँ हमें क्या मिलेगा, two into two twenty two into two point two into eleven, ये आ जाएगा forty four into two point two into eleven. यहाँ से आप इसको हटाओगे पॉइंट को तो क्या मिलेगा, 10। ऊपर में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा आपको, 10648/10। यहाँ से क्या मिलेगा, 1064.8 सेंटीमीटर स्क्वायर। हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है, total surface area. Total surface area, तो टोटल सरफेस एरिया कैसे निकलेगा, तो आपको inner curve surface area plus outer Curve surface area plus areas of the ring. ठीक है, तो हमने क्या कर रखा है, इनर कर्व सरफेस एरिया निकाल लिया है, आउटर सरफेस एरिया भी हमारे पास निकल चुका है। तो एरिया ऑफ द रिंग निकालना है। फिर क्या करेंगे, सबको ऐड कर देंगे तो हमारा क्या मिल जाएगा, टोटल सरफेस एरिया। तो हम देखते हैं रिंग का कैसे एरिया फाइंड आउट करते हैं। ये हमारा क्या है, रिंग है, इसका रेडियस क्या है आर, और आउटर का क्या है हमारा कैपिटल आर। तो अगर आपका ये एरिया निकालना है, ये वाला पार्ट, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बड़े वाले सर्कल में से छोटे वाले सर्कल का एरिया क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, तब जाके आपको क्या होगा, ये वाला एरिया फाइंड आउट होगा। तो हम निकाल लेते हैं pi r square minus pi small r square. यहाँ से क्या हो जाएगा, पाई कॉमन आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा, capital R square minus small r square. यही क्या होता है, एरिया ऑफ द रिंग होता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एरिया ऑफ द रिंग निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ द रिंग क्या आ जाएगा, pi capital R square minus small r square. तो हमारे पास यहाँ आप देख सकते हैं एक रिंग यहाँ पे है और एक रिंग यहाँ पे है। तो हमारे पास क्या करना पड़ेगा, टू से इसको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा। तो टू इंटू पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और इसमें हम क्या कर सकते हैं, आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। तो क्या होता है, A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी। तो हमारा कैपिटल आर का वैल्यू है टू पॉइंट टू, स्मॉल आर है two, two point two minus two. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, फोर्टी फोर अपॉन सेवन, इसको प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर पॉइंट टू इंटू इसको माइनस करेंगे क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू, इसको कट करेंगे क्या आ जाएगा, zero point six seven six या फोर्टी टू होता है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक पॉइंट है तो पॉइंट हमने लगा दिया है।
यहाँ से क्या आ जाएगा, forty four into zero point six into zero point two. इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा टेन, ये भी आ जाएगा टेन। यहाँ से क्या हमें मिलेगा, forty four into six into two upon hundred. इसको आप कैलकुलेट करोगे तो क्या आ जाएगा आपका five two eight upon hundred. यहाँ से दो जीरो है तो इसके दो डिजिट के बाद हम क्या करेंगे, पॉइंट को लगा देंगे, तो five point two eight centimetre square. तो हमने एरिया ऑफ द रिंग निकाल लिया है, दो रिंग था दोनों का हमने निकाल लिया। तो अब क्या करेंगे, टोटल सरफेस एरिया के लिए क्या करना पड़ेगा, inner curve surface area, outer curve surface area और एरिया ऑफ द रिंग, तीनों को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऐड कर लेते हैं। टोटल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा हमारा, क्या था उसका वैल्यू इनर सरफेस एरिया का nine six eight centimetre square plus one zero six four point eight centimetre square और रिंग का एरिया हमें क्या मिला है five point two eight centimetre square. सबको ऐड करोगे तो हमें क्या मिलेगा two zero three eight point zero eight centimetre square. यही हमारा क्या है, आंसर है। तो आज के लिए इतना ही। इससे अगला क्वेश्चन हम अगले वीडियो में देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। Okay, thank you for watching.